ये कोई नई बात नहीं है, ये मत सोचिए कि वहिया ये नई लड़ाई चल रही है, Constitution की लड़ाई नहीं है, ये हजारों साल पुरानी लड़ाई है, और वो ही विचारधारा की लड़ाई है, जिससे शिवाजी लड़े थे, शिवाजी महाराज लड़े थे, उसी के खिलाफ कुछी विचारधारा के साथ, आज कॉंग्रेस पार्टी लड़ रही है, और आपने देखा, नियद दिख जाती है, नियद को छुपाया नहीं जा सकता है, उन्होंने शिवाजी महाराज की मूर्ती बनाई, और कुछी दिन बाद, वो मूर्ती तूटकर गिर गई, नियद गल्थ थी, मूर्ती ने उनको मेसेज दिया, कि आप अगर शिवाजी महाराज की मूर्ती बनाऊगे, तो फिर शिवाजी महाराज की विचारधारा की रक्षा करनी ही पड़ेगी, इसलिए वो मूर्ती गिरी है, क्योंकि उनके विचारधारा गल्थ है, वो सामने जाकर हाथ जोडते हैं, और फिर 24 गंटा शिवाजी महाराज की सोच के खिलाप काम करते हैं, आप देखिए, इनका राज अभिशेक नहीं होने दिया, राम मंदिर के इनॉग्रेशन में, पार्लिमंट के इनॉग्रेशन में, आदिवासी राष्ट्रपती को जाने नहीं दिया, और लडाई ये की है, ये विचारधारा की लडाई है, ये कॉंस्टिट्यूशन सम्विधान की लडाई है, नोटिफिकेशन के लिए बैल आईकोन को दबाए, अगर आप ये वीडियो फेस्बूक पर देख रहे हैं, तो लाइक जरूर करें, और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, धन्यवाद